Hello friends, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं केवल एक कप गेहूं का आटा और एक आलू से बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा, चटपटा और टेस्टी नाश्ता। इसे आप बहुत ही कम सामग्री में एकदम आसानी से घर पर पाँच मिनट में बना करके तैयार कर सकते हैं और इसे आप एक बार अगर घर पर बना कर खा लेंगे तो आप बाहर की समोसा कचौड़ी खाना बिल्कुल ही भूल जाएंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पर एक मीडियम साइज का आलू ले लिया है, जिसको पहले ही छील करके धुल लिया था। अब इसे रफली चॉप कर लेंगे। तो आलू को रफली चॉप कर लेने के बाद इसे ट्रांसफ़र करेंगे एक मिक्सी के जार में। आलू को डाल लेने के बाद यहाँ पर एक हरी मिर्च ले लेंगे, चार कलियाँ लहसुन की डाल लेंगे और एक मीडियम साइज का प्याज ले लेंगे। प्याज को भी रफली काट करके इस मिक्सी के जार में डाल लेंगे। प्याज को मिक्सी के जार में डाल लेने के बाद मिक्सी के जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे एकदम बारीक पीस लेंगे। इसे बिना पानी के ही पीसेंगे क्योंकि आलू प्याज में मॉइस्चर होता ही है, तो अच्छे से ये पीस जाएगी। अब इसे पीस लेने के बाद एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेने के बाद एक कप आटा लेंगे। ये गेहूं का आटा है, इसे हमने डाल लिया है। अब इसमें थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे, साबुत टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे। अगर अजवाइन का फ्लेवर नहीं पसंद हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। एक चुटकी जितना हल्दी डालेंगे कलर के लिए और थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करेंगे, जिससे नाश्ते में चटपटा टेस्ट आ जाएगा। साथ में थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी लेंगे। कसूरी मेथी को हाथों पर क्रश करके डालेंगे। जब इस तरह से हम आलू और गेहूं के आटे से कोई भी नाश्ता बनाते हैं और उसमें कसूरी मेथी ऐड कर लेते हैं तो नाश्ता का टेस्ट डबल हो जाता है। अब स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे और एक कप पानी लेंगे। पानी को हम डायरेक्ट इसमें नहीं डालेंगे, इस पानी को हम मिक्सी के जार में डाल करके फिर इसे हम मिक्स करेंगे, क्योंकि मिक्सी के जार में थोड़ा सा पेस्ट लगा ही हुआ था तो उसे हम वेस्ट नहीं करेंगे। पानी डाल करके इसे हम आटे में डालते जाएंगे और थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो आटे में गुठलियाँ पड़ जाएगी और नाश्ता हमारा एकदम परफेक्ट नहीं बन पाएगा। नाश्ता खाने में भी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो इसे अच्छी तरह से अब पानी डाल करके हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमने एक कप गेहूं के आटे के लिए एक कप पानी का यूज किया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिश्रण को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब बढ़ते हैं अब गैस की तरफ। तो गैस पे हमने एक कढ़ाई रख ली है, इसमें एक चम्मच जितना ऑयल डाल लिया है। अब इस मिश्रण को हम इसी कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे लगभग चार से पाँच मिनट अच्छी तरह से पकाएंगे। इस मिश्रण को तब तक पकाना है जब तक कि ये डो के फॉर्म में ना आ जाए। बहुत ही जल्दी ये डो के फॉर्म में आ जाती है, इसको पकाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। लगातार इसको चलाते रहिएगा, नहीं तो यहाँ पर भी आटे में गुठलियाँ पड़ सकती है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे पकाते हुए तीन चार मिनट हो चुका है और ये डो के फॉर्म में आने लगा है। इसको कुछ देर और पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये आटा जो है वो डो के फॉर्म में आ चुका है। अब इसे हम थोड़ी देर ठंडा होने देंगे।
मिश्रण को प्लेट में फैला करके रखे हुए कम से कम पाँच मिनट हो चुका है और ये ठंडा हो चुका है और इसे मसलते हुए हम थोड़ा सा चिकना कर लेंगे ताकि नाश्ता का जब हम सेप दें तो सेप अच्छा हो, एकदम चिकना सा बन करके तैयार हो। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने आटे को मसलते हुए एकदम चिकना कर लिया है। अब इससे हम दो लोई बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर आटे से दो लोई बना करके तैयार कर लिया है। अब एक चकला ले लेंगे और बेलन दोनों के ऊपर हल्का हल्का सा ऑयल लगा लेंगे ताकि जब हम इसे बेलें तो ये चिपके नहीं। इतनी सी लोई से हम एक बड़ी सी रोटी बेल कर तैयार कर लेंगे। और रोटी हमें पतली नहीं बेलनी है, थोड़ा सा मोटा ही इसको बेलना है। तो लीजिए हमने एक बड़ी सी रोटी बना करके तैयार कर लिया है और इसे हमने थोड़ा सा मोटा ही बेला है। अब इस तरह से रोटी बेल लेने के बाद एक छोटी सी कटोरी लेंगे और इस तरह से इसको सर्कल शेप में कट कर लेंगे। और एक्स्ट्रा आटा जो भी बचेगा उसे हम अभी साइड रखेंगे और इसे बेलकर भी हम और नाश्ते को तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इतने सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लिया है। तो चलते हैं अब इसे फ्राई कर लेते हैं। नाश्ता को फ्राई करने के लिए हमने एक कढ़ाई में पहले ही ऑयल को गर्म होने के लिए रख लिया था। ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। इस नाश्ते को बनाने के लिए ऑयल हमारा एकदम गर्म होना चाहिए। तो देखिए हमने थोड़ा सा डो डाल करके देख लिया है। डो एकदम से ऊपर तुरंत ही आ रहा है, इसका मतलब ऑयल अच्छी तरह से गर्म है। अब हम इसमें एक नाश्ता डाल लेंगे और इसे थोड़ी देर पहले सीकने देंगे। आप देखेंगे कि जो जो नाश्ता सीख रहा है फूल करके ऊपर आ रहा है और ऊपर से ये फूल रहा है। थोड़ा थोड़ा सा ऑयल इसके ऊपर हम उछाल उछाल कर डालते जाएंगे ताकि इसकी ऊपर की लेयर भी अच्छे से सीख सके। जब ये नाश्ता अच्छी तरह से फूलने लगेगा तब इसको हम पलट लेंगे। देख सकते हैं नाश्ता कितना फूला फूला सा बन करके तैयार हुआ है। तो इसे अब हम पलट लेते हैं और दोनों तरफ से इसको उलट पलट करके हम गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा एक नाश्ता सेक करके तैयार हो चुका है। अब मैं आपको एक बार में दो या तीन नाश्ते को सेक करके दिखाती हूँ। अब मैं यहाँ पर कढ़ाई में दो तीन नाश्ते को डाल लूँगी और इसे भी उलट पलट करके गोल्डन और Crispy होने तक फ्राई कर लूँगी। इस नाश्ते को आप लो फ्लेम पर ही सेकिएगा। लो फ्लेम पर सेकेंगे तो ये लंबे समय तक कुरकुरा ही बना रहेगा। इस नाश्ते को आप चाहें तो बच्चों को लंच में दे सकते हैं, सुबह शाम के नाश्ते में भी इसको खा सकते हैं और चाहे तो इसको सफ़र में भी ले जा सकते हैं। ये जल्दी से ख़राब नहीं होती है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा नाश्ता भी फ्राई हो चुका है। अब इसको भी निकाल लेते हैं और सारे नाश्ते को इसी तरह से लो फ्लेम पर हम गोल्डन और Crispy होने तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे नाश्ते को फ्राई कर लिया है और देखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसे आप चाहे तो कचौड़ी बोल सकते हैं या फिर पूड़ी भी बोल सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अगर ज़रा भी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। साथ में चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।